देखे वह वीडियो क्लिप हो गया था मैं चलती जा रही थी और वो वीडियो रुख गया था है ना तो मैं इसको दुबारा से इसमें तिखा रही हूँ आपको अच्छा हम यह क्या करे थे यह तो यहां तक तो आपको समझ में आई गया था बस कुछ नहीं डी ब्रॉगली व वेवेवलेंध ही है पर किसके लिए है अनले डिर्रतिंडब्विस्टिक पार्टिकल के लिए जो ध्यान रहे ओटी कि लिए जब जोटी बहुत छोटा हो करके छोड़ दोग΄ समझ में और वहिंदेटीबल मान करके छोड़ तो यह आजाएगा едव और not V जो कि किसके लिए था non-relativistic के लिए समझ में आ गए तो relativistic से आप non-relativistic भी निकाल सकते हो कैसे वी को सी के comparison में छोड़ तो भई जब इसी से बहुत चोटा है तो वी square तो सी square के comparison में और भी चोटा हो जाएगा तो हम इसको negligible मान के छोड़ सकते हैं एक के comparison में बहुत चोटी quantity में लेगी न तो यह किसके लिए आ गया रिलेटिविस्टिक पार्टिकल के लिए ठीक है अब यह तो wavelength हो गई velocity की form में अगर मुझे wavelength energy की form में निकालनी हो रिलेटिविस्टिक पार्टिकल के लिए तो क्या करेंगे वो मैं बता रही हो आगे ठीक है फॉर रिलेटिविस्टिक पार्टिकल energy momentum relation क्या होता है हम जानते है न e square is equals to क्या होता है p square c square plus m not square c4 होता है कि नहीं होता है ठीक है अब हम यह भी जानते है what is the relativistic kinetic energy इसको मैं नमबर 2 डालके अभी यहाँ पे छोड़ देते हूं ठीक है अब आपको पता होगा what is the relativistic kinetic energy ठीक है since relativistic kinetic energy is k is equals to आपने पढ़ा था e minus m not c square यह मैंने आपको कब पढ़ाय था second year में पढ़ाय था mathematical physics में ठीक है जहां आपने आइंस्टीन का एक शिक्ता का सिद्धान पढ़ा था तो वहां पर मैंने बताया था the kinetic energy जो relativistic होती है वो इतनी होती है समझ में आगई अब आप क्या कर सकते हो यहां से क्या निकल करके आएगा e is equals to e आएगा k plus m not c square ठीक है इसका आप क्या कर दो इसको आप यहां रखोगे equation number 2 में यह तो हो गई 3 3 को में 2 में रखोंगे तो यहां पर square यूज होगा तो 3 को आप रखेंगे कहां 2 में तो क्या हो जाएगा इसका square कर दो कर दो मैं square सीधा square करोगे तो k square plus m not square c4 plus 2k m not c square is equals to p square c square plus m not square c4 ठीक है बई अब यह से cancel हो गया ठीक है अच्छा अब यहां से देखो आप मुझे क्या चाहिए मुझे चाहिए पी समझ में आ गई ताकि मैं वो जो यहां से पी निकले उस पी को मैं यहां रख दू तो मेरे पास wavelength आ जाएगी kinetic energy की form में आ जाएगी है तो क्योंकि पहले मैं इने किफिक लेगा अब के पास एक इसवाल इकविशन जितना आएगए हम इससे तो तो P कितना आएगा, मेरे पास आ रहा है, फिलाल मैं उसको सही करके लिख दिती हूँ, P² C² is equal to K² plus 2KM0 और साथ में C², ठीक है, तो अब आप क्या करेंगे, P निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा, K common ले लो इसमें से, अंदर कितना बचेगा, K plus 2M0 C², और 1 upon C, और इसका हो ज को तो C बन गया, समझ में आगी बात आपको, तो यह आपके पास momentum आ गया, अरे, box में नी बन करना था इसको, कोई नहीं, इसको equation number 4 डालेंगे, 4 को हम कहां रखेंगे, इसमें, lambda is equal to H upon P वाले expression में रखेंगे, तो अब हम क्या करेंगे, put equation 4 in lambda is equal to H upon P, तो मेरे पास lambda is equal to H upon, समझ में आगी बात आपको, ठीक है, अब आप इस C को उपर ले जाओ, ठीक है, तो lambda is equal to कितना आ गया, H upon under root K, K plus 2 M not C square, समझ में आ गई, तो यह आपके पास wavelength का expression आ गया, for relativistic particle, ठीक है, और जो हमने, यह पढ़ा था अभी, वो था for non-relativistic particle, ठीक है, अभी कौन सा पढ़ा ठीक है, तो हमने क्या क्या पढ़ा, non-relativistic particle के लिए, जब V is very very less dense C होगा, तो आपने lambda easily find out कर लिया, वहाँ पे आपको rest mass use करना है, समझ में आ गई, फिर आप क्या करेंगे, जो यह formula आ गया, उसको आपको E kinetic energy में convert करना है, V निकाल करके रख दिया, यह आ गया, फिर जब हम में relativistic particle के लिए find out क्या है, तो वहाँ पे rest mass की जगे, moving mass काम में लेंगे, तो जो M है, उसकी जगे हमें M0 upon under 1 minus V square upon C square करना, यह आ जाएगा, ठीक है, फिर मुझे इसको kinetic energy की form वाले formula में भी निकालना है, तो मैंने energy momentum relation, जो कि relativistic energy momentum relation होता है, जबकि अगर हम बात करते हैं, non-rel करके यहां रग दिया, और square कर दिया, क्योंकि यहां पे square है, ठीक है, काट दिया, पी की value निकाली, और पी की value को मैंने यहां lambda में रग दिया, तो मेरे पास lambda जो है, वो kinetic energy की form में आ गया, यह सारी चीज़े आपको numerical में काम आएगी, और जो topic है, उस लिहासे तो यह ही important, the de Broglie wavelength of relativistic particle, relativistic particle, समझभा आगए, और जो पिछला था, वो किसमे था, और साथ में लिख देना, in kinetic energy form, समझभा आगए बात, आपको मेरे साब से आपको चारो formula याद हो गया होंगे, relativistic और non-relativistic के velocity की form में, और relativistic और non-relativistic के kinetic energy की form में, समझभा आगए, अच्छा, इसमें एक जो important चीज़ ध्यान रखने के, वो मैं आपको बता देती हूँ, कि हम कहतो रहे हैं, de Broglie ने ये कहा तो सही, कि हर जो कण होगा, उससे संबद एक तरंग होगी, यानि कि जब भी अच्छा कण भी कैसा होना चाहिए, moving, जो rest particle होगा, उससे संबद कोई तरंग नहीं होगी, लेकिन जब कण मूव करना शुरू करेगा, अपनी जगए को छोड़ करके दूसरी जगए पर जाएगा, तो उससे associated एक wave होगी, ठीक है, लेकिन experimental ये देखा गया है, कि किसी भी particle स संबद या associated wave होती है, उसकी तरंग देर्द इतनी छोटी होती है, इतनी कम होती है, कि उसको हमारे पास वर्तमान में जितने भी apparatus है, उन से नापना संभव नहीं होता, अब ये बात हम ऐसे ही नहीं कह रहे है, ये बात वास्ताव में सही है, उसको मैं आपको बताऊंगी, कि क्यों नापना संभव नहीं होता, किसी भी पार्टिकल से associated wave को नापना, क्योंकि हम क्या कह रहा है, क्योंकि उसकी wavelength बहुत ही छोटी होती है, जैसे सपोस करो, आपके पास कोई मास है, M is equal to 1 kg का कोई मास है, और वो मूब कर रहा है, विद 1 km per second, या आप इसको 10 देश तो पा झाप determinant पार्टिकल से तो आपके बहा है, क्योंकि जना संही होता, क्योंकि बहा है, म१िया एसको 220 द bå Agora hinएका को करो चार्स तो 21 ऐना करो आप lovers, मीं उसक भी पार्साम mm, सर भने Bible नहीं होता, किसी पार्सार्टिकल से य़िए है सी जस्तार्स यह है, जो यह ज़िए है आप